Hello India, welcome to Indian AI production. दोस्तों, जब भी आप Python प्रोग्रामिंग करते हो तो Python प्रोग्रामिंग करते समय आपको कोई भी आईडी का इस्तेमाल करना पड़ता है। बट मान लो आपको एक छोटा सा प्रोग्राम लिखना है और छोटा सा प्रोग्राम लिखने के लिए आपको कोई हेवी आईडी ओपन करनी पड़ती होंगी तो वो बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम सिर्फ और सिर्फ Notepad का इस्तेमाल करेंगे या कोई भी आप टेक्स्ट एडिटर का इस्तेमाल कर सकते हो Python की कोडिंग करने के लिए, राइट। और उसके बाद हम क्या करेंगे, हमें उस Python प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना है। तो एग्जीक्यूट करने के लिए हम क्या करेंगे, हम Command Prompt का इस्तेमाल करेंगे। तो इस चीज को अंजाम देना है तो उसके लिए हम क्या-क्या करना है, कौन सी कौन सी स्टेप्स फॉलो करने, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और इसी के साथ आप Windows सिस्टम इस्तेमाल कर रहे होंगे या आप लिनक्स सिस्टम इस्तेमाल कर रहे होंगे तो Command Prompt की जो प्रोसेस है वो सेम होने वाली है। बस यूनिक्स सिस्टम में आपको कोई अदर जैसे कि विम है, नैनो है, राइट, इस तरीके का एडिटर का आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा प्रोग्राम को क्रिएट करने के लिए, राइट। बट फिलहाल हम आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Windows के बारे में। तो Windows में हमारे पास Notepad सॉफ्टवेयर ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल होता है, राइट। तो चलिए यार, सबसे पहले अभी हम क्या करते हैं, प्रैक्टिकल को स्टार्ट करते हैं। आपके Windows सिस्टम में आपको Python प्रोग्रामिंग एग्जीक्यूट करनी है तो आपके सिस्टम में कम से कम Python ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना चाहिए। सॉफ्टवेयर बहुत भारी नहीं है, अराउंड 30 एमबी के आसपास आ जाएगा, 25 से लेकर 30 एमबी के बीच में। तो इस सॉफ्टवेयर को आपको डाउनलोड करना है। यूनिक्स या लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में या मैक ऑपरेटिंग सिस्टम में Python ऑलरेडी इंस्टॉल रहता है, तो वहां पर आपको इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। बस Windows के लिए आपको क्या करना है, python dot O R G site के ऊपर आना है। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। नेक्स्ट आपको डाउनलोड के ऊपर आना है। डाउनलोड के ऊपर आप आते हो तो उसके बाद आपको ये ऑप्शन मिलेगा Python, Python फॉर Windows, और यहाँ पर अभी जो लेटेस्ट वर्जन है वो है 3.10.0। तो जस्ट आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर आप क्लिक करते हो तो आपको एक पॉपअप आ जाएगा और बोलेंगे भाई आपको कहाँ पर ये फाइल सेव करने है। तो जहाँ पर भी आप फाइल सेव करना चाहते हो वो फाइल वो, वो लोकेशन यहाँ पर रख दो और उसके बाद सेव बटन के ऊपर क्लिक कर दो। जैसे आप सेव बटन के ऊपर क्लिक करते हो तो आपका जो सॉफ्टवेयर है वो यहाँ पर आ जाता है। आपका सॉफ्टवेयर यहाँ पर डाउनलोड हो जाता है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको रन करना है, एग्जीक्यूट करना है। एग्जीक्यूट करना एकदम सिंपल है। यहाँ पर आपको रन बटन के ऊपर क्लिक करना है। रन बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद ऐड Python 3.10 टू पाथ इसके ऊपर सेलेक्ट करो। उसके बाद इंस्टॉल नाउ इस बटन के ऊपर क्लिक करो। तो इस तरीके से आपका Python सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी हमने Python सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, हम Notepad का इस्तेमाल करके Python प्रोग्रामिंग स्टार्ट करेंगे। तो Notepad को ओपन करने के लिए Windows सिस्टम में Windows प्लस एस बटन को प्रेस करो और उसके बाद यहाँ पर लिखो Notepad. उसके बाद यहाँ पर एंटर कर दो Notepad के ऊपर। तो यहाँ पर अभी हमारा Notepad ओपन हो चुका है। यहाँ पर अभी क्या करना है, आपको Python प्रोग्रामिंग स्टार्ट करनी है। टू सेव द टाइम मैंने ऑलरेडी एक Python प्रोग्राम किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये सिंपल कैलकुलेटर है, addition of two number, subtraction, division and multiplication का ये प्रोग्राम है। आप कोई भी Python प्रोग्राम होगा वो आप लिख लो, राइट, फॉर डेमोन्स्ट्रेशन पर्पज के लिए। तो यहाँ पर अभी हमने यहाँ पर प्रोग्राम लिया है, Python का ही प्रोग्राम है। देखना है यहाँ पर एरर नहीं होना चाहिए। अब हमें इसको क्या करना है, हमें सेव करना है। तो सेव करने के लिए आप कंट्रोल एस बटन को प्रेस कर सकते हो या आप फाइल में जाना है। फाइल में जाने के बाद यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा।
इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अभी हम क्या करेंगे, इसको जहाँ पर आपको सेव करना है वहाँ पर आप सेव कर लो। मैं जा रहा हूँ डी जी ड्राइव में, तो यहाँ पर मैंने जी ड्राइव को सेलेक्ट किया। जी ड्राइव को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मैं लेता हूँ पाइथन अंडरस्कोर कैलकुलेटर, आप कोई भी नाम दे दो। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको लिखना है जो भी आपका प्रोग्राम का नाम है, डॉट आपको पी वाई लिखना पड़ेगा, dot P Y. P Y का मतलब होता है Python file, right. M P four का मतलब होता है वीडियो फाइल, जेपीजी का मतलब होता है इमेज फाइल। तो इसी तरीके से हमारा पाइथन प्रोग्राम है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे डॉट पी वाई। यहाँ पर लिखने के बाद आपको यहाँ पर सेव एज अ टाइप यहाँ पर दिख रहे हो, सेव एज अ टाइप में आपको आना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद ऑल फाइल्स के ऊपर क्लिक करना है। ऑल फाइल सेलेक्ट करने के बाद आप क्या करो, सेव बटन के ऊपर क्लिक करो तो आपकी पाइथन फाइल सेव हो जाएंगी, right. Python file, text file नहीं होंगे, राइट। और मान लो आपको यहाँ पर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट ही रखना है, लेकिन आपको पाइथन फाइल सेव करना है, तो आपको एक दूसरा ऑप्शन बताता हूँ। यहाँ पर ऑलरेडी टीएक्सटी एक्सटेंशन बैकएंड में आ चुका है, हमें टीएक्सटी नहीं चाहिए, तो हम क्या करेंगे, डॉट लिखेंगे और पीवाई रहने देंगे। और उसके बाद ये जो भी हमने नाम लिखा है फाइल का नाम डॉट पीवाई, इसको हमें क्या करना है, डबल कोटेशन के अंदर रख देना है। तो यहाँ पर मिल रहा है double quotation start and double quotation end, right. और उसके बाद यहाँ पर मान लो टेक्स्ट डॉक्यूमेंट ऐसा ही रहता है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, हमारी फाइल डॉट पीवाई से ही से होंगी, राइट। बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप always always select all files, all files के ऊपर सेलेक्ट करो और उसके बाद आपको एट द एंड में आपको सेव करना है। तो यहाँ पर मैंने सेव कर लिया फाइल को। अब मैं जाता हूँ जी ड्राइव में और देखता हूँ मेरी फाइल सेव हो चुकी है पाइथन। तो यहाँ पर मैं जी ड्राइव में आ चुका हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरी Python underscore calculator dot P Y file save हो चुकी है और इसका एक्सटेंशन आप देख सकते हो डॉट पी वाई और ये पाइथन का लोगो भी यहाँ पर आ चुका है। और आपको यहाँ पर उसके प्रॉपर भी देखना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो पाइथन फाइल यहाँ पर सेव हो चुकी है और उसकी साइज वन के बी है, राइट। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, हम Notepad का इस्तेमाल करके पाइथन प्रोग्रामिंग कर सकते हैं और उसकी डॉट पी वाई फाइल भी क्रिएट कर सकते हैं। अब क्या करना है, अब हमें यहाँ पर इस फाइल को एग्जीक्यूट करना है, राइट। तो एग्जीक्यूट करने के लिए आपको Command Prompt ओपन करना पड़ेगा। Command Prompt ओपन करने के लिए शॉर्टकट की है Windows आर बटन प्रेस करो और यहाँ पर लिखो CMD, राइट। आप सर्च करके भी उसको ओपन कर सकते हो। उसके बाद क्या करो, ओके बटन के ऊपर प्रेस करो। ओके बटन के ऊपर प्रेस करने के बाद यहाँ पर अभी हमारा Command Prompt ओपन हो चुका है। आपका पाइथन सॉफ्टवेयर सक्सेसफुल इंस्टॉल हो चुका होगा, तो आपको उसको चेक करना पड़ेगा। सबसे पहले चेक करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लिखना है पाइथन। लिखो यहाँ पर पाइथन। पाइथन लिखने के बाद यहाँ पर आपको पाइथन की जानकारी मिल जाएंगी। तो जैसे कि मेरे यहाँ पर 3.89 ये वर्जन पाइथन का इंस्टॉल है। इसके पहले मैंने आपको बताया था 3.10.0, लेकिन मैंने उस पैकेज को इंस्टॉल नहीं किया था क्योंकि मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल था, राइट। बस मैंने आपको डेमोन्स्ट्रेशन पर्पज के लिए वो आपको बताया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास पाइथन ऑलरेडी अवेलेबल है, राइट। तो अभी हमें क्या करना है, हमें ये इंटरप्रेटर ओपन हो चुका है पाइथन का, इसको हमें एग्जिट करना है तो ई एक्स आई टी लिखना है, उसके बाद ब्रैकेट स्टार्ट ब्रैकेट क्लोज, उसके बाद एग्जिट कर लो, राइट। एंटर बटन प्रेस करके आप एग्जिट हो जाते हो। अब सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, आपने जो पाइथन फाइल क्रिएट किया वो कौन सी जगह पे है, कौन सी ड्राइव में है। तो हमारे जी ड्राइव में थी, तो हम यहाँ पर लेंगे जी कोलन, तो अभी हम जी ड्राइव में चले गए। अब जी ड्राइव में हमारे पास देखना है कि भाई वहां पर कितने फोल्डर्स है। तो यहाँ पर आपको लिखना है D I R D I R. तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास मल्टीपल फोल्डर्स है और फाइल्स है। तो हमारे यहाँ पर पाइथन फाइल अवेलेबल है कि हाँ, यहाँ पर आप देखो Python underscore calculator dot P Y file available है, राइट। तो यहाँ पर हमें इस फाइल को एग्जीक्यूट करना है। अब मान लो आपने कोई अलग फोल्डर में फाइल सेव की होंगी, तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, आपको लिखना है सी डी, मतलब होता है चेंज डायरेक्टरी, और यहाँ पर जो भी डायरेक्टरी होंगी, जैसे कि यहाँ पर आपको दिखाना चाहूंगा कि हमारे पास कौन सी डायरेक्टरी है, तो हमारे पास डेटा सेट नाम की डायरेक्टरी है, तो आपको उसके अंदर जाना है। तो आपको क्या करना है, बस सी डी लिखकर डेटा सेट यहाँ पर लिखना है एज इट इज. यहाँ पर केस सेंसिटिव रहता है तो कैपिटल होगा तो कैपिटल, स्मॉल लेटर होगा तो स्मॉल लेटर, राइट। और उसके बाद उस फोल्डर में आपकी पाइथन अंडरस्कोर कैलकुलेटर कोई भी पाइथन फाइल होंगी तो उसको एग्जीक्यूट करना है। तो उसके लिए क्या करना है अब मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ। अब यहाँ पर जो मैं कमांड बताऊंगा वो आप लिनक्स में, मैक में, किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम में आप एग्जीक्यूट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर अभी ध्यान रखना है, हमारे पास पाइथन फाइल अवेलेबल है यही जगह पे, यही लोकेशन पे, जी ड्राइव में डायरेक्टली। तो यहाँ पर आपको लिखना है पाइथन, क्या लिखना है आपको, पाइथन, ये कमांड लिखने है। इससे पता चलता है कि भाई हमें पाइथन फाइल एग्जीक्यूट करनी है। अब हमने यहाँ पे तो बता दिया कि भाई हमें पाइथन फाइल एग्जीक्यूट करनी है। तो यहाँ पर हमारे पास फाइल का नाम क्या है, यहाँ पर हमारे पास फाइल ऑलरेडी अवेलेबल है तो उसको हम लिखेंगे। तो यहाँ पर आपको लिखना है पाइथन अंडरस्कोर कैलकुलेटर। अब आपको बोल रहा है कि भाई हमें ज़्यादा लिखने के लिए आदत नहीं है, तो आपको टैब बटन प्रेस करो तो आपके फाइल का नाम ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाता है, सेम नाम की सिंगल फाइल होंगी तब, राइट। तो यहाँ पर अभी हमारी कमांड हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, जस्ट एंटर बटन को प्रेस करना है और उसके बाद हम पाइथन फाइल पाइथन प्रोग्राम को हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा प्रोग्राम तो एग्जीक्यूट हो चुका है, बट यहाँ पर हमें एरर दिया है। क्या बोला है, लाइन नंबर ट्वेंटी में इनपुट ये फर्स्ट नेम इंडेंटेशन एरर मिल चुका है। क्या मिला, इंडेंटेशन एरर मिल चुका है। तो हमारे स्पेस की गड़बड़ हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, फाइल को फिर से चेंज करेंगे, एडिट करेंगे, राइट। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमारा ये Notepad था, हम यहाँ पर Notepad में आ चुके हैं और यहाँ पर हमारे लाइन नंबर ट्वेंटी थी, लाइन नंबर ट्वेंटी, तो यहाँ पर अभी हमारे पास इंडेंटेशन एरर आ चुका है। देखो तो ये वाली यहाँ पर इंडेंटेशन एरर आ चुका है। तो मैं यहाँ पर डिबग करने के लिए दोस्तों आपको थोड़ा बहुत टाइम लगता है, इस फाइल में ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमने इसको भी चेंज कर लिया है, फिर से इसको हम कंट्रोल एस बटन प्रेस करके सेव करेंगे तो वो ऑटोमेटिक वही जगह पर सेव हो जाएंगे, राइट। अब हम क्या करेंगे, हम फिर से Command Prompt में आएंगे और वही हमारी क्या करना है, कमांड लिखना है। तो कमांड आपको एज इट इज वही आपको चाहिए, तो आप अप एरो बटन को प्रेस करो तो पिछली वाली जो भी कमांड होंगी वो आ जाती है। तो यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे, फिर से इसको एग्जीक्यूट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अभी हमारा ऑपरेशन सिंटैक्स एरर आ चुका है। ये एरर हमें सॉल्व करना है सत्ताईस नंबर के। ओके, तो यहाँ पर हमने एल से यहाँ पर लिखा, भाई यहाँ पर ये नहीं लिखना चाहिए था यार, मैंने किसका कोड कॉपी किया।
ओके, तो इसको भी मैं हटा दूंगा और सेव करूंगा और फिर से इसको एग्जीक्यूट करूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अभी मेरा प्रोग्राम सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो चुका है। यहाँ पर बोल रहा है ऐड सब्सट्रैक्ट मल्टीप्लाई डिवीजन, तो select an operation to perform. तो यहाँ पर अभी हम मान लो मैं थ्री देता हूँ, उसके बाद बोलते हैं एंटर फर्स्ट नंबर, मैंने दिया थर्टी फोर, एंटर सेकंड नंबर मैंने दिया पाँच। तो यहाँ पर आप देख सकते हो the multiplication of two number are one seven zero. तो इस तरीके से हमारा Python प्रोग्राम हमने एग्जीक्यूट किया। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा कि हम Notepad में हम क्या करेंगे, Python प्रोग्रामिंग करेंगे और उसके बाद Command Prompt में उसको हम किस तरीके से एग्जीक्यूट करेंगे। ये आपको समझ में नहीं आया होगा तो आपको क्या करना, इस वीडियो को एक बार देखो, बार बार देखो, जब तक आपको समझ में ना आए, राइट। तो चलो दोस्तों इस ट्यूटोरियल को हम यहीं पे एंड करते हैं। लेकिन आपके दिमाग में फिर से एक सवाल आ रहा होगा, भाई हम Notepad में कोडिंग क्यों करें, हम Command Prompt में इसको हम एग्जीक्यूट क्यों करें। तो मेरे दोस्त मैं आपको बताना चाहूंगा, जब आपका प्रोग्राम बहुत छोटा सा रहता है, दो तीन लाइन का आपको कोडिंग करना है और आपको बोल रहे हो कि भाई मुझे पायचार्म बड़े आईडी एग्जीक्यूट नहीं करने, तो आप Notepad का इस्तेमाल करो ना, आपको पायचार्म इंस्टॉल करने की जरूरत भी नहीं पड़ती। सिर्फ और सिर्फ ये सत्ताईस एम बी का सॉफ्टवेयर यार, उसको इंस्टॉल करो और आपकी Python प्रोग्रामिंग स्टार्ट करो, राइट। तो इसीलिए हम ये काम करते हैं। तो चलो दोस्तों इस वीडियो को हम ये पे एंड करते हैं, मिलेंगे हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।